गाइस अस्सलाम वालेकुम। अभी का Vlog शुरू हो रहा है मेरा 5:30 बजे। तो आप सभी का welcome है हमारे यूट्यूब चैनल पे Sadaf Naaz vlogs. तो देख सकते हैं इधर 5:30 बज चुका है और मैं पोहा बना चुकी पे चढ़ा हुआ है। इधर पोहा मैं बना चुकी हूँ क्योंकि 5:30 हो चुका है। और इधर जो है गुलगुला का ये फेंट का पूरा रखी हूँ मैं। इसमें आज पूरा ड्राई फ्रूट भी डाली हूँ, काजू, बादाम, किशमिश और नारियल खोपड़ा और सौंफ सब डालकर, और थोड़ा सा नमक, एकदम थोड़ा सा एक चुटकी नमक, एक चुटकी सोडा, और टेस्ट अकॉर्डिंग जैसा टेस्ट आपका मीठा खाने का उस हिसाब से मीठा डाली हूँ। और तो इसमें अभी चूल्हा चालू नहीं करी हूँ। तो गुलगुला और इधर है भजिया का, भजिया भी छान देगा और गुलगुला। और इधर तरबूज रखा हुआ, तो तरबूज को अभी कट कर लेते हैं, कट करके फ्रीज में रख देंगे, जब उसके बाद फिर अपना काम करेंगे आगे का। तो इधर पोहा तो चढ़ा हुआ है हमारा, पोहा को अब बंद कर देंगे क्योंकि पोहा तुरंत बड़ा सा बनाई हूँ क्योंकि हर बार बच जाता है, इस बार बचेगा नहीं, एकदम थोड़ा सा पोहा बनाए हैं। गाइस इधर भजिया तल रही हूँ मैं, एक बार ये डाल चुकी हूँ, एक बार का और है, उसके बाद गुलगुला को करूँगी।
देखिए गाइस, ये मेरा पिलाव और ये सब कुछ फैल चुका है। उठा से उठा, उठा से उठा, उठा से उठा।
गाइस देख सकते हैं मेरी बेटी, मेरी लाडो, मेरी जान मेहंदी लगाई है, कितना प्यारा।
यस गाइस, देखो ना।
हेलो।
मेरी लाडो मेहंदी सुखाएगी बहुत देर तक और रेड करके दिखाएगी कितना रेड होगा।
मैं इधर दोस्त क्या आई थी, कहाँ पे आया है?
आज कितना Ramzan है बेबी?
फेरा
पहला Ramzan है, 22 हो गया और
कहाँ पे?
22।
तुम लगा ली मेहंदी,
हाँ, अभी और लगेगा।
और मैं भी लगाऊंगी
देखिए गाइस,
बैक पीछे साइड में लगाऊंगी,
ये भी लगाएगी। Oh my God.
Bhavna colony.
यहाँ लगाऊंगी।
अच्छा।
यहाँ से।
अच्छा बेटा, मैं तो बाहर थी राजा।
राजा। गाइस देख सकते हैं आज मैं लगाई हूँ मेहंदी। ये हाथ का है लेफ्ट, ये है राइट का, दोनों में सेम डिजाइन है, थोड़ा सा डिफरेंस है। ये राइट का, ये लगाई है सपना, मेरी ननद नीलू की फ्रेंड। अच्छा दिख रहा है। आज है 22 Ramzan, तो 22 Ramzan को मैं मेहंदी लगवाई हूँ।
ये है लेफ्ट, ये राइट। गाइस अस्सलाम वालेकुम। तो अभी ये सुबह का वक्त 6:30 बज रहा है। स्कूल भेजने के लिए मैं यहाँ बैठी हूँ। मुँह हाथ धो रहा है रफ़ी, तो मैं इधर इंतज़ार कर रही हूँ। और चाय लाई हूँ। पराठा को 2 टुकड़े में मैं तोड़ दी हूँ और भी तोड़ूंगी और चाय से तोड़ दूँगी तो अच्छे से खा लेगा। ऐसे रहेगा तो बोलेगा 2 पीस 2 पीस नहीं खाऊंगी। ये मेहंदी मैं लगाई थी लेकिन रेड नहीं हुआ, बिल्कुल बेकार दिख रहा है। अब पता नहीं मैं धो दी क्या करी तो एकदम अच्छा रेड नहीं आया। जैसा भी डिज़ाइन हो अच्छा है तो अच्छा लगता, लेकिन अच्छा रचा ही नहीं है, बिल्कुल ऐसा लगा छूट गया है। बहुत दिन से मैं लगाई हुई थी, 2-4 दिन हो गया और छूटने की तादाद पे आ गया। तो अभी मैं 3:30 बजे से उठी हुई, अभी तक सोई नहीं। सोने की कोशिश करी थी लेकिन नींद बिल्कुल नहीं आया। नींद टूट जाता तो नींद मेरे को आता ही नहीं है जल्दी। तो चलिए इसको नाश्ता वास्ता करा दी, तैयार वार करा के फिर स्कूल भेजूँगी। स्कूल भेजने के बाद भी नहीं सोऊंगी मैं, क्योंकि मोटर चलाना है। मोटर चालू करेंगे, टंकी भर जाएगा, उसके बाद फिर बंद करके सोऊंगी। और 3-4 रोटी जब तक बनाऊंगी, सिर्फ बाबू के लिए भी रोटी बनाई हूँ और भी रोटी बनाऊंगी अपनी बेटी के लिए और इनके लिए एक्स्ट्रा रोटी बना देते हैं, बच्चे लोग दिन में खाते पीते हैं। गाइस देख सकते हैं पोछा लगाने जा रही हूँ। अभी दोपहर का टाइम हो चुका है, 1:30 बज रहा है, 1:30 बज रहा है। तो मैं 2 बजे तक अपना काम करके नहा धोआ लूँगी। पोछा का पानी यहाँ ले चुकी हूँ और इधर ये पैर पोछने का है डोरमेट, तो झटकार चुकी हूँ वहाँ। यहाँ का बेडशीट वगैरह उठा चुकी हूँ, तो दूसरा बेडशीट बिछाऊँगी मैं। रूम का भी उठा चुकी हूँ मैं, रूम का भी पूरा पिल्लो कवर बेडशीट सब चेंज करूँगी और वो सब बिछाऊँगी नहाने के बाद। अभी मैं फटाक से पूरा पोछा लगा लेती हूँ। इधर पिल्लो विलो सब इधर रख चुके हैं, इधर सब पूरा इधर चादर बिछा लेंगे बेडशीट, उसके बाद पूरा इधर ये करेंगे। तो बकेट से आज पोछा नहीं लगा रही, इसी से पोछा लगा रही हूँ मैं, क्योंकि झाड़ू नहीं लगाई, कचरा उतना था नहीं, बस बिस्तर उस्तर झाड़ी, थोड़ा बहुत डस्ट होगा तो मैं वैसे ही पोछा लगा के पूरा क्लीन कर लूँगी। क्योंकि बहुत झाड़ू लगाने में ना बहुत सारा सामान को हटाना पड़ता है, सब कूलर वूलर सब साइड करना पड़ता है। तो पोछा लगा के सब घसका दूँगी, इधर दरवाजा से साइड कर दूँगी इसको कूलर को, और फिर इधर मैं पोछा लगाऊँगी। मेहंदी कल लगाई थी लेकिन लाल नहीं हुआ अच्छे से, एकदम उदास जैसा हुआ है, अच्छा नहीं जैसे शाइनिंग वाला अच्छा एकदम रेड होता वैसा नहीं हुआ है बिल्कुल। ये है राइट साइड, राइट हैंड, ये है लेफ्ट हैंड। तो चलिए मैं अपना काम कर लेती हूँ। गाइस अभी शाम के बज रहे हैं 4:30 और इधर देख सकते हैं मैं आलू की हूँ आलू आज बनाऊंगी आलू समोसा। आलू का समोसा बनाने के लिए मैं आलू चढ़ा चुकी थी और पापा इधर कीमा ही भेजे, पता नहीं पापा लगता दुकान में नहीं बनाए, तो इसमें मटन कीमा है तो पूरा का तो नहीं बनाऊंगी, थोड़ा सा मैं यूज़ करूंगी। जैसे आलू का समोसा बनाऊंगी तो 3-4 बना दूंगी कीमा का समोसा, जो मैं कल यूज़ कर सकती हूँ उसको, क्योंकि आज सिर्फ समोसा ही बनाऊंगी। आलू समोसा, कीमा समोसा, चटनी और कुछ शरबत उरबत रहेगा। और आज कल हमारे घर में रूह अफ़ज़ा आया है, तो रूह अफ़ज़ा का शरबत पीने के लिए बहुत दिन से मन कर रहा था, तो आज बनाएंगे रूह अफ़ज़ा का शरबत। देख सकते बहुत अच्छा लगता है पीने में। रूह अफ़ज़ा में थोड़ा सा एक नींबू भी निचोड़ के और शरबत बना के अच्छा लगता है, एनर्जी फुल और पसंद आता है। तो चलिए मैं इधर आटा भी सान लेती हूँ। आटा में मैं थोड़ा सा ऑयल भी डालूँगी, मैदा भी डालूँगी और आटा भी डालूँगी, क्योंकि समोसा बनाएंगे तो सिर्फ आटे का टेस्ट अच्छा नहीं लगता, उसमें मैदा डलना ज़रूरी है। और थोड़ा सा ऑयल भी डालूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर देख सकते हैं रख दी हूँ ऐसे इसको, लहसुन को थोड़ा सा, इसका आलू को उबाल कर जो बनाएंगे फिर फ्राई करेंगे। आलू को अभी बॉईल करने चढ़ाएंगे, बॉईल हो जाएगा तो उसको अच्छे से फ्राई करूँगी सब कुछ डालकर, जैसे कि आलू का वो मसाला बनता है समोसे का, वैसा बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं आटा को गूंद लेती हूँ। देख सकते हैं इतना मैदा ली हूँ, अभी मैदा डाली हूँ और फिर इतना आटा ली हूँ। तो इतना आटा और मैदा मिक्स करके, पूरा मैदे का नहीं बनाएंगे, हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता इतना मैदा। तो थोड़ा सा मैदा, आधा मैदा और आधा आटा ली हूँ। अब थोड़ा सा ऑयल ले लेते हैं। ऑयल हमारा ख़त्म हो चुका था, तो ये हमारा ऑयल है पैकेट, इसको अभी डब्बे में डालूंगी। तो देख सकते हैं ऑयल भी डाल चुके हैं। अब टेस्ट अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालेंगे, एकदम थोड़ा सा नमक डालना, थोड़ा कम भी रहेगा तो चलेगा। तो बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल दिए हैं। और ऑयल भी थोड़ा सा ही डालें, बस इधर से ऐसे बीच में डालें तो इधर और इधर फैल गया है। और इधर डब्बे में मैं तेल डाल चुकी हूँ और ऐसे पैकेट को छोड़ दी, क्योंकि उसमें पैकेट में रहता है, धीरे धीरे टपकेगा उसका ऑयल। इधर आलू हमारा उबल रहा है, जब तक इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, पूरा अच्छे से पूरा हाथ से मिक्स करना है इसको, ऑयल को। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको जो है गूंद लेना है। देख सकते हैं आटा पूरा अच्छे से गूंद चुकी हूँ। तो इसको अभी ढककर छोड़ दूंगी तो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, सेट हो जाएगा। इधर हमारा बर्तन रखा हुआ धुलने के लिए, तो अभी देखेंगे टाइम मिलेगा तो ये बर्तन को धो डालेंगे, और नहीं तो फिर रोज़ा के बाद धोएंगे। अभी तो टाइम बहुत है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके मैं करती हूँ, हिम्मत नहीं करता करने। तो रोज़ा हो गया ना तो एनर्जी नहीं रहता है शरीर में। मैं कुछ खाए भी नहीं, सिर्फ चाय पिए थे सहरी में, सिर्फ चाय पी कर ही रोज़ा रखे हूँ।
चलिए थोड़ा थोड़ा करके अपना काम हम करेंगे। उसको ढक देते हैं मैदा को, ये यस मैदा को देखते हैं हुआ कि नहीं हुआ आलू। थोड़ा सा और होगा आलू। कुकर में उबाल लेती मैं तो जल्दी हो जाता, लेकिन कुकर में नहीं उबाली। अब कुकर में इतना सा आलू उबालो, पूरा कुकर धो कर रखो, ये करो वो करो करके मैं सोची गंज में ही उबाल लेती हूँ। चलिए 5 मिनट में हमारा आलू हो जाएगा, फिर ठंडा हो जाएगा तो फिर छील लेंगे। गाइस इधर देख सकते हैं, सबसे पहले ऑयल डाली, ऑयल गर्म हो गया अच्छे से, तो फिर थोड़ा सा सरसों डाल ली और 3-4 मीठा नीम पत्ती और बादाम साथ में फ्राई कर ली। उसके बाद मैं प्याज डाल दी। अब प्याज डाल चुकी हूँ और थोड़ा सा लाल हो जाएगा हल्का प्याज। तो यहाँ लहसुन अदरक डाली हूँ, थोड़ा सा इसमें पानी है और हरी मिर्च डाल देंगे 2-3 पीस, और हल्का सा इसको ग्राइंड करेंगे, थोड़ा एकदम बारीक ग्राइंड नहीं होना चाहिए। और इसको फिर इसमें फ्राई करेंगे थोड़ा सा। फिर यहाँ आलू मैं छील रही हूँ, 2-3 आलू छील चुकी हूँ और ये भी छील लेती हूँ। फिर इसको मैश करके हल्का हल्का इसमें मिक्स करके फ्राई कर देंगे। गाइस देख सकते हैं पूरा इधर जो फ्राई हो गया, थोड़ा हल्दी मिर्च पाउडर भी डाल दी हूँ, तो पूरा अच्छे से लाल हो चुका है। अब इसमें मैश करके आलू डाल दूँगी। नमक अभी नहीं डाली हूँ, नमक डालूंगी। थोड़ा सा धनिया पाउडर डाली हूँ, एक चुटकी हींग डाली हूँ, हींग भी डालने से फ्लेवर अच्छा आता है। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दी थोड़ा सा, और इसमें पूरा अच्छे से मिक्स कर देंगे। गाइस ये है कीमा समोसा, ये है आलू समोसा, ये इतना और बाकी रख लिया।
मुर्गा है और पाकिस्तान का वो पानी पीते हैं और इंडिया का वो खाना खाता है, तो दोनों में से किसको अंडा देगा वो?
मुर्गा अंडा देता है।
नहीं।